Welcome to NewsBaba YouTube channel. दोस्तों हम बात करने वाले हैं UP Police 49568 भर्ती के मेडिकल में जो Docoments लगने वाले हैं, आपको कैसे तैयार करने हैं, वे कौन से प्रारूप है जिन पर आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट, एफिडेविट और प्रधान ग्राम से और आपके स्कूल से कैरेक्टर सर्टिफिकेट कैसे तैयार करवाने हैं, कंप्लीट मैं आपको बिल्कुल 100% सटीक जानकारी देने वाला हूं। क्योंकि आप सभी को पता है कि बहरहाल मेडिकल तो आपका होना ही है, लेकिन मेडिकल में आपको डॉक्यूमेंट की ज़रूरत भी पड़ने वाली है। बेहद ज़रूरी है कि आपको अपने डॉक्यूमेंट तैयार करने होंगे, तभी आपका उसके बाद मेडिकल होगा। दोस्तों आपको बताने वाला हूं कि आपको किन किन प्रारूप पर आपको कैसे कैसे बिल्कुल सटीक जो है सही तरीके से अपने प्रारूप को तैयार करना है और फिर उनको ले जाकर मेडिकल में आपको जाना है, वही इस वीडियो में बताने वाला हूं। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। सबसे पहले हम यहाँ बात कर लेते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट की, यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र की। आपको इस भर्ती के लिए मेडिकल में आपको तीन कैरेक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ने वाली है। एक तो आपका ये प्रारूप है, आपको इस पर अपनी कंप्लीट यहाँ पे डिटेल लिख करके नीचे आपको दो जो आपके जानने वाले दो सदस्य हो गए वरिष्ठ नागरिक, उनके यहाँ पे नाम, एड्रेस और उनका सिग्नेचर। इसी प्रकार से दूसरे का भी यहाँ पे नाम, उनका एड्रेस और उसके सिग्नेचर यहाँ पे आपको करवाना है कि ये दो वरिष्ठ नागरिक ऐसे हो गए कि ये आपको भली भांति से जानते हैं कि आप इस मोहल्ले के या इस गांव के निवासी हो। ऊपर आपको सभी वही भरना है, अपना नाम, उसके बाद आपको पिताजी का नाम, उसके बाद आपको निवासी और उसके बाद आपको पोस्ट वगैरह, थाना, जनपद और पिछले वर्षों से यहाँ से छः माह से तीन साल से ये जन्म से इसको जो है भली भांति जानता हूँ। ये दो जो वरिष्ठ नागरिक है आपको यहाँ पे आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट का सत्यापन करने वाले हैं। आपको सबसे पहले आपको ये प्रारूप पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लेना है। उसके बाद अगर आप ग्राम से हो यानी कि विलेज से हो तो विलेज के ग्राम प्रधान से आपको यही फॉर्मेट में आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है। अगर आप शहर से हो, किसी कॉलोनी से हो, मोहल्ले से हो, तो आपको वहाँ के वार्ड मेंबर से इस कैरेक्टर सर्टिफिकेट को मुहर के साथ सत्यापित करवाना है। यानी कि ये वाला कैरेक्टर सर्टिफिकेट तो दो आपको वरिष्ठ नागरिक से बनवाना है, दूसरा आपको इसी प्रकार के प्रारूप में आपको दिखा देता हूँ।
इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हो, ये ग्राम प्रधान से बना हुआ है। आपको इसी प्रकार से ग्राम प्रधान से बनवा लेना है। नीचे ग्राम प्रधान की मोहर और सिग्नेचर है, बाकायदा आपको इस पर डेट भी डलवानी है। ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट, तीनों के तीनों कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके छः महीने से पुराने नहीं होने चाहिए। छः महीने के अंदर ही आपके ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट वैलिड रहते हैं। अब आपको बता दूं कि आपको ये तैयार कब करवाने हैं। उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट तैयार करवाना है, यानी कि नंबर तीन वाला सर्टिफिकेट आपके स्कूल से, जहां से आपने टेंथ या ट्वेल्थ की परीक्षा उत्तीर्ण की है, वहां से आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट को पास करवाना है। वहाँ स्कूल में जाना है, आपका क्लर्क का जो रूम होगा वहाँ पर जाना है, उसको बोलना है कि मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है, मेरा UP Police में चयन हुआ है। वो आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट, आपका जो एसआर नंबर होगा उस पर आपको एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट इस प्रकार से जनरेट कर देगा, यानी कि यहाँ पे आपकी डिटेल भरेगा और यहाँ पे प्रिंसिपल की मोहर और सिग्नेचर करके आपका सीरियल नंबर डाल करके आपको दे देगा। अब जिन कैंडिडेट ने यहाँ पे प्राइवेट की है, वो प्राइवेट वाले कैंडिडेट भी अपने प्राइवेट वाले स्कूल में जा करके वहाँ से बनवा सकते हैं। अगर वो नहीं बनाते हैं, फिर आगे आप बीए या बीएससी आपको रेगुलर कर रहे हो तो वहाँ से आप अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट को बनवा सकते हैं। जिन कैंडिडेट ने ओपन से की है, यानी कि टेंथ और ट्वेल्थ अपनी ओपन बोर्ड से की है, उनका कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप ओपन बोर्ड के मेन सेंटर पर जाकर के वहाँ से अपने कैरेक्टर सर्टिफिकेट को सत्यापित करवा सकते हैं। यानी कि वहाँ पर आपका एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा, वहाँ से मोहर आपकी लग करके इस प्रकार से एक जनरेट हो जाएगा, आपका वही वैलिड होगा। तो इस प्रकार से आपको तीन कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाने हैं। उसके बाद बात करते हैं एक एफिडेविट की। आपको दस रुपये के स्टाम्प पर एक एफिडेविट बनवाना है। आप अपनी नियरेस्ट तहसील में जा करके वहाँ पर नोटरी वाले से बोल करके कि मेरा जो है UP Police कांस्टेबल में मैं चयनित हुआ हूँ, मुझे दस रुपये के स्टाम्प पर एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है। वो टाइपिस्ट अपने आप ही आपकी कंप्लीट डिटेल डालेगा कि प्रमाणित कर मैं घोषणा करता हूँ कि मेरा नाम ये, पिताजी का नाम ये, गांव ये या फिर कस्बा मोहल्ला ये, जनपद ये और इसका निवासी हूँ, मैं भली भांति से जो है मेरी उम्र सीमा ये है और मेरा जो है जन्म स्थान ये है और मेरी जन्म तिथि है। इस प्रकार से आपको वो कंप्लीट में खुद अपने आप ही एक नोटरी पर टाइप करके आपको दे देगा और नीचे आपके सिग्नेचर हो गए और उस पर कंप्लीट आपको नोटरी करवानी होगी, जो ऊपर ऐसी बड़ी नोटरी से सत्यापित होगा, नीचे भी नोटरी से सत्यापित होगा। यानी कि आपको दस रुपये के स्टाम्प पर एक एफिडेविट बनवाना है, अपनी शपथ पत्र के लिए अपना शपथ देनी है कि मैं वही कैंडिडेट हूँ जो मेरा UP Police में मैं चयनित हुआ हूँ, मेरा नाम ये है और मेरे पिताजी का नाम ये है, एड्रेस ये है और मेरी जन्मतिथि ये है। आप इस दस रुपये के स्टाम्प पर आप घोषणा करोगे कि मैं UP Police में कांस्टेबल के रूप में चयनित होने जा रहा हूँ। तो जो मैंने ऊपर डिटेल दी है वो मैंने बिल्कुल सही और सत्य जानकारी दी है। इस प्रकार से आप दस रुपये का एक स्टाम्प बनवा सकते हैं अपने नियरेस्ट तहसील में जा कर के, वहाँ आप बहुत ही ईजिली से अपने इस एफिडेविट को बनवा लें। अब बात करते हैं यहाँ पे कि आपको मेडिकल में किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। हालांकि ये पिक्चर्स मेरे पास थोड़ी साफ नहीं है, तो आपको बता दूं कि सबसे पहले आपकी टेंथ की मार्कशीट की फ़ोटोस्टेट और उसके साथ में ओरिजिनल, उसके बाद आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट की फ़ोटोस्टेट और सनद दोनों की दोनों ओरिजिनल और उनकी दो दो कॉपी फ़ोटोस्टेट विद सत्यापित प्रिंसिपल या गजेटेड ऑफिसर से। उसके साथ में आपका तीनों करेक्टर सर्टिफिकेट जो मैंने बताए हैं, उसके बाद आपका नोटरी प्रमाण पत्र जो मैंने बताया दस रुपये के स्टाम्प पर और उसकी फ़ोटो, दो फोटोस्टेट के साथ में उसको अटेस्टेड और एक आपका ओरिजिनल। उसके बाद आपको दस पासपोर्ट साइज के फ़ोटोग्राफ अपने खिंचवा करके अच्छे से सामने चेहरा होना चाहिए बिल्कुल साफ, जिस प्रकार से आप जो है अपने फ़ोन पर चस्पा करते हो इस प्रकार से दस फोटोग्राफ आपको अपने साथ में रखने हैं। ये सभी चीज़ आपको अपने मेडिकल में जाने से पहले तैयार करवा लेनी है। हालांकि सभी डॉक्यूमेंट्स आपके छः महीने के अंदर जारी होने चाहिए, यानी कि आपके जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट, एफिडेविट और फोटोग्राफ वगैरह है वो सभी आपके छः महीने के अंदर अंदर आपके वो यहाँ पे वैलिड होने वाले नहीं है, वैलिड होने वाले हैं। ये नहीं कि आपने एक साल पहले कैरेक्टर सर्टिफिकेट, एफिडेविट बनवा के रखा है वो यहाँ पे मान्य नहीं होने वाला है। तो आपको बता दूं कि इसका सही समय आपका बनवाने का कब है। जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है तो आपको इन डॉक्यूमेंट को बनवा लेना चाहिए, क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट लॉकडाउन के बाद छः महीने तक वैलिड रहेंगे और छः महीने के अंदर आई होप आपका मेडिकल बहुत ही जल्द हो जाएगा। एक दो महीने के अंदर ही संभावना है पूरी पूरी कि आपका जुलाई में मेडिकल हो जाने की पूरे पूरे चांसेस है, जून और जुलाई में। तो उस वजह से जो आपको बता रहा हूँ कि आपका लॉकडाउन जैसा ही खुलता है उसके बाद आप जो है इन डॉक्यूमेंट्स को तैयार करवा सकते हैं। क्या पता फिर कैसा टाइम मिले आपको और आप डॉक्यूमेंट तैयार ना करवा पाए, तो आपको ये डॉक्यूमेंट बिल्कुल तैयार करवा लेने चाहिए। जैसा ही लॉकडाउन खुलता है, सामान्य स्थिति होती है, तो आपको डॉक्यूमेंट सारे कंप्लीट करवा लेने चाहिए। उसके बाद आपके सारे डॉक्यूमेंट छः महीने तक वैलिड रहेंगे। जब भी आपका मेडिकल होता है तब आपके सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे वैलिड होने वाले हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं ज्वाइनिंग लेटर की। आपका जब कंप्लीट मेडिकल हो जाता है और आप मेडिकल में पूरे कंप्लीट फिट हो जाते हैं तो आपको इस प्रकार से एक ज्वाइनिंग लेटर आता है कि आपकी जीटीसी कहाँ होने वाली है। ये एक मेरठ का ज्वाइनिंग लेटर है जो मेरे पास है।
और इसमें आपको यहाँ पे सैलरी भी लिखी होती है कि आपको पर मंथ इतनी सैलरी मिलने वाली है और आपकी जेटीसी जो है वो आपकी मेरठ होने वाली है। इस प्रकार से उसमें काफ़ी कंप्लीट डिटेल लिखी होगी। आदेश होता है किस्म का, आपका ये नीचे भी होता है, नीचे मेरे पास नहीं है, वो कटा हुआ है। दो भाग थे इस लेटर के, तो ये दो भाग में लेटर आता है। इसमें सारी कंप्लीट में गाइडेंस, यानी कि सरकार की गाइडेंस जो UP Police उत्तर प्रदेश में भर्ती बोर्ड होता है, उसकी कुछ गाइडेंस लिखी होती है कि आपको ऐसे ऐसे करना है और आप इसमें जो है यहाँ पे चयनित हुए हैं और आपको प्रशिक्षण के लिए भेजा जा रहा है और आपको जो है पर मंथ सैलरी आपको इतनी मिलने वाली है और आपकी यहाँ पे पंद्रह दिन की जेटीसी आपकी यहाँ जो भी आपका जनपद होगा नियरेस्ट या जैसा भी वो लेटर में डालेंगे यहाँ पर होने वाली है। उसके बाद जेटीसी के बाद आपकी प्रॉपर ट्रेनिंग और दूसरी जगह होगी, वो आपको वहाँ से भेजा जाएगा। जैसे भी होगा, जैसे आप जाओगे वहाँ पर आमद करोगे तो उसके बाद आपको वहाँ पर कंप्लीट में जानकारी दी जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है, इसे लाइक करें। जितने मैंने प्रारूप बताए हैं लॉकडाउन के बाद जैसे ही सामान्य स्थिति होती है आप इनको तैयार करवा लें, आपके डॉक्यूमेंट उसके बाद छः महीने तक वैलिड रहने वाले हैं। आपका बिल्कुल सही समय है आपका, फिर उसके बाद कभी भी आपका मेडिकल हो जाए आपके डॉक्यूमेंट चल जाएंगे। तो अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हम आपको उत्तर जरूर देंगे। साथ में Facebook, टेलीग्राम और Instagram को फॉलो कर ले। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा ले। तो मिलते हैं कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।